हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम जिस गाड़ी के बारे में बताने वाले हैं आपको वो है Hyundai की क्रेटा, जिसके हम EX diesel model की बात करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम बताएंगे इसका On-Road Price वगैरह क्या चल रहा है, इसमें आप कितनी मिनिमम डाउन पेमेंट करके आप इसको ले सकते हो और बाकी का जो भी लोन अमाउंट बनेगा उसकी क्या मंथली ईएमआई बनेगी। फिर हम कुछ टॉप बैंक्स होंगे उनके रेट ऑफ इंटरेस्ट बताएंगे, Car Loan पे लेटेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है, क्योंकि अभी जो है बैंकों ने Car Loan के जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में थोड़े से चेंजेस वगैरह किए हुए हैं, तो वो बारे में बताएंगे। फिर आपको अगर Car Loan के ऑफर वगैरह जानने हैं वो आप कहां से चेक कर सकते हो, तो उन सब के बारे में हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को जो है पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका On-Road Price वगैरह क्या चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए Hyundai Creta के जो EX diesel है इसके बारे में हम बताएंगे आपको। तो इससे पहले हम इसका एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें हमने इसके ई डीजल मॉडल की जो है बात करी थी, जो इसका बेस मॉडल है। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो उसको भी जो है जाके चेकआउट कर लीजिएगा। Hyundai EX diesel का जो Ex-Showroom PriceRs है वो है बारह लाख इकतीस हजार छह सौ रुपए। RTO के चार्जेस है एक लाख साठ हजार दो सौ पचास, Insurance चार्जेस है सत्तावन हजार बयासी रुपए, अदर चार्जेस है बारह हजार नौ सौ सोलह रुपए। On-Road Price in Delhi के हिसाब से जो बनेगा वो बनेगा लगभग चौदह लाख इकसठ हजार आठ सौ अड़तालीस रुपए। तो ये इसके On-Road Price वगैरह रहा दिल्ली के हिसाब से। अब हम आपको बताते हैं इसमें कितनी मिनिमम डाउन पेमेंट करके आप इसको ले सकते हो। उससे पहले हम आपको एक वेबसाइट के बारे में बताना चाहेंगे जिसका नाम है Desi loan all banks loan offer. इस वेबसाइट पर आपको हर बैंक का Car Loan का, होम लोन हो, पर्सनल लोन हो, का टू व्हीलर लोन हो, एजुकेशन लोन हो या क्रेडिट कार्ड हो, इन सब के ऑफर वगैरह के लिंक इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो जैसे कि अगर आपको किसी भी बैंक का Car Loan का देखना है तो आप सिंपली जो है पहले Car Loan पर जाइएगा या आप सीधा जो है यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा। यहाँ पे कोई सा भी, जैसे मान लीजिए मैंने SBI डाला तो यहाँ पे SBI बैंक का देखिए home loan, personal loan, car loan का भी जो है खुल गया। ऐसे ही आप SBI के अलावा जैसे मान लीजिए HDFC को डालना चाहते हो तो HDFC bank का देखिए home loan, personal loan, car loan का सेक्शन खुल गया। तो अभी हमें Car Loan देखना है तो हम जैसे Car Loan पे आते हैं तो देखिए सबसे पहले अगर आपको इंटरेस्ट रेट वगैरह चेक करना है, इंटरेस्ट रेट वगैरह आप चेक कर सकते हो यहाँ से, इनके ऑफिशियल साइट से ही ऑनलाइन अप्लाई करना है, आप यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई वगैरह कर सकते हो। EMI कैलकुलेट करना है, EMI कैलकुलेट कर सकते हो। HDFC bank car loan related कुछ क्वेश्चन वगैरह वो आप यहाँ से पढ़ सकते हो, रिव्यूज वगैरह पढ़ सकते हो, ऑफर वगैरह देख सकते हो, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, डॉक्यूमेंट वगैरह देख सकते हो, एक्सप्रेस Car Loan इनका ऑफर वगैरह चल रहा है वो आप यहाँ से देख सकते हो। तो काफ़ी डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी इस वेबसाइट पर। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलिएगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो अब हम चलते हैं, आपको बताते हैं कितनी मिनिमम डाउन पेमेंट करके आप इसको ले सकते हो। तो देखिए मिनिमम आपको दस परसेंट जो है डाउन पेमेंट करनी होती है। तो अगर दस परसेंट डाउन पेमेंट करते हो जो कि होता है एक लाख छियालीस हजार रुपए, तो आपको लोन लेना पड़ेगा लगभग तेरह लाख पंद्रह हजार आठ सौ रुपए। इतना आपको लोन लेना पड़ेगा। अब इस लोन अमाउंट का हम आपको मंथली ईएमआई कैलकुलेट करके बताते हैं। तो चलते हैं अपने EMI Calculator पर। यहाँ पे हम आते हैं Car Loan के सेक्शन पे और यहाँ पे अमाउंट डाल देते हैं। तो यहाँ मैं अमाउंट डाल दिया तेरह लाख पंद्रह हजार आठ सौ अड़तालीस का। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है, अभी हम कुछ टॉप बैंक हो उनके रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको डिटेल में बताएंगे। तो अभी के लिए हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया है वो साढ़े आठ परसेंट का लिया है, क्योंकि लगभग जो है साढ़े आठ परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर आपको मिल जाना चाहिए। आपका सिविल स्कोर जो है अगर सात सौ साढ़े सात सौ के ऊपर होगा तो आपको इतने इंटरेस्ट रेट पर जो है यहाँ पे लोन मिल जाएगा। तो eight point five, eight point five के इंटरेस्ट रेट पर हमने यहाँ पे इंटरेस्ट रेट डाल दिया। लोन टेन्योर आप मैक्सिमम जो है सात साल के लिए ले सकते हो, लेकिन कुछ ऐसे भी बैंक है जो आपको आठ साल के लिए भी जो है लोन प्रोवाइड करती हैं। तो मैक्सिमम बैंक है जो सात साल के लिए लोन देती है, तो हमने यहाँ सात साल सेलेक्ट कर लिया। तो देखिए आपका मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा। तो मंथली ईएमआई बनेगा आपका बीस हज़ार आठ सौ अड़तीस रुपये। टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको चार लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर रुपये। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी सत्रह लाख पचास हज़ार चार सौ छब्बीस रुपये। तो इस तरीके से आप जो है मंथली ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हो। अब हम चलते हैं दूसरे सेक्शन, दूसरे केस में कि अगर आप जो है अपनी डाउन पेमेंट को बढ़ाते हो, अब आप एक लाख छियालीस हज़ार की जगह डाउन पेमेंट आप जो है चार लाख रुपए की डाउन पेमेंट करते हो, तो चार लाख की डाउन पेमेंट करने पर आपको लोन कितना लेना पड़ेगा। तो लगभग मान लीजिए चार लाख एक हज़ार की डाउन पेमेंट करते हो तो आपको लोन लेना पड़ेगा दस लाख साठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये। तो इस लोन अमाउंट की भी हम मंथली ईएमआई आपको कैलकुलेट करके बताते हैं। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले अमाउंट डाल दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, टेन्योर भी हमने सेम रखा है। अब देखिए आपका मंथली ईएमआई टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा। तो मंथली ईएमआई बनेगा सोलह हज़ार आठ सौ रुपये, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा तीन लाख पचास हज़ार तीन सौ इकसठ, टोटल पेमेंट आपको करनी होगी चौदह लाख ग्यारह हज़ार दो सौ नौ रुपये। फिर हम अब तीसरे और आखिरी केस में चलते हैं कि अगर आप मैक्सिमम मैक्सिमम डाउन पेमेंट करते हो तो मैक्सिमम से मैक्सिमम डाउन पेमेंट करने का फायदा ये होता है कि आपको जो है जो है लोन वगैरह कम लेना पड़ेगा, इसमें आपको जो है मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट भी आपको जो है काफ़ी कम देना पड़ेगा। तो मान लीजिए अगर आप अब आप जो जो है डाउन पेमेंट मान लीजिए छः लाख रुपए की कर देते हो, तो छः लाख की डाउन पेमेंट करने पर आपको कितना लोन लेना पड़ेगा। तो छः लाख एक हज़ार की मान लीजिए डाउन पेमेंट कर देते हो तो आठ लाख साठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये आपको लोन लेना पड़ेगा। इस लोन अमाउंट की चलिए अब आपको फिर मंथली ईएमआई हम कैलकुलेट करके बता देते हैं। तो आठ लाख साठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस का एट पॉइंट फाइव के इंटरेस्ट रेट पर सात सालों के लिए अब मंथली ईएमआई बनेगा तेरह हज़ार छः सौ तैंतीस रुपये। इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा दो लाख चौरासी हज़ार तीन सौ आठ, टोटल पेमेंट आपको करनी होगी ग्यारह लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ छप्पन रुपये। तो इस तरीके से आप डिटेल में जो है इस वेबसाइट पे आपके मंथली ईएमआई डिटेल से कैलकुलेट कर सकते हो। और भी यहाँ पे काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे आप जितने ईयर्स के लोन लिया है उन सब ईयर्स का प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग अलग देख सकते हो। और नीचे आएगा तो किसी भी ईयर के किसी भी मंथ का आप अलग अलग प्रिंसिपल और अलग अलग जो है इंटरेस्ट वगैरह देख सकते हो। टोटल पेमेंट क्या बनेगी वो देख सकते हो, कितना बैलेंस अमाउंट बचेगा वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो काफ़ी डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी इस वेबसाइट पर। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलिएगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो अब हम बताते हैं आपको कुछ टॉप बैंक्स, उनमें रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह क्या चल रहा है। तो यहाँ पे चलते हैं, सबसे पहले नाम आता है जो कि पब्लिक सेक्टर की टॉप बैंक है जो कि है SBI. यहाँ पे देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, यहाँ पे स्कीमें वगैरह चल रही हैं, जैसे SBI car loan की स्कीम जो है या NRI car loan, assured car loan scheme. इसके तहत आपको 8.30 से परसेंट से यहाँ पे स्टार्टिंग होगी और 9.10 परसेंट तक जाएगा। यहाँ पे आपका सिविल स्कोर देखा जाता है कि अगर आपका सिविल स्कोर अच्छा होगा तो 8.30 के मिलेगा, अगर आपका सिविल स्कोर जो है डाउन होगा तो आपको थोड़ा हाई इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। लॉयल्टी Car Loan स्कीम के तहत देखोगे तो 8.25 से यहाँ पे स्टार्टिंग होगी और 9.05 परसेंट तक जाएगा। फिर यहाँ पे SBI green car loan भी अवेलेबल है, ये इलेक्ट्रिक कार्स के लिए होता है सिर्फ। तो यहाँ पे जो है 8.10 से स्टार्टिंग होगी, 8.55 परसेंट तक जाता है। तो ये तो रहा SBI में जो है Car Loan का क्या इंटरेस्ट रेट वगैरह चल रहा है। और SBI में अभी जो है Car Loan की प्रोसेसिंग फीस बिल्कुल नील है। इकतीस जनवरी 2023 तक की जो है यहाँ पे कोई भी प्रोसेसिंग फीस आपकी नहीं लगेगी अगर आप Car Loan वगैरह के लिए अप्लाई करते हो। फिर दूसरी बैंक आती है जो कि है HDFC, जो कि प्राइवेट सेक्टर की टॉप बैंक है। यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट में थोड़ा सा जो है बढ़ा दिया गया है। पहले जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा वो 8.30 से स्टार्टिंग होती थी, लेकिन अब जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है उसकी स्टार्टिंग 8.50 परसेंट से हो रही है। और यहाँ पे डिपेंड करेगा आपका कितना लोन अमाउंट ले रहे हो आप और कितने टेन्योर के लिए ले रहे हो, तो उसके हिसाब से जो है आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है तय किया जाएगा। तो यहाँ से देख सकते हो, तो ये 8.50 से स्टार्टिंग होगी। फिर आता है तीसरा बैंक, वो है Axis बैंक। यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है आपको 8.40 से स्टार्टिंग होगी और 13.05 परसेंट तक जाएगा। यहाँ पे आपकी प्रोसेसिंग फीस देखिए पैंतीस सौ रुपये से पचपन सौ रुपये तक की आपकी प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे लग सकती है। अब फिर आता है चौथी बैंक जो है बैंक ऑफ बड़ौदा। इसमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इसका भी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बढ़ा दिया गया थोड़ा सा। पहले जो इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा था वो 8.40 से 8.45 के आसपास चल रहा था, तो 0.5 जो है बेसिक पॉइंट यहाँ पे बढ़ा दिया है, तो 8.50 से यहाँ पे स्टार्टिंग हो रही है। अब जो है अगर आप Car Loan के लिए अप्लाई वगैरह करते हो। अब आती है पांचवी बैंक जो है बंधन बैंक। अगर आप बंधन बैंक से Car Loan लेने जाते हो तो यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन वगैरह थोड़ा कम लगता है, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे काफी हाई है, तो 9.40 से यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग वगैरह होगी। आ जाते हैं छठी बैंक जो कि है ICICI बैंक। इन्होंने भी अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट में जो है काफी बढ़ा दिया है। ये बिल्कुल सात नवंबर 2022 तो अभी लेटेस्ट के बिल्कुल इंटरेस्ट रेट वगैरह है। तो देखिए अगर आप 12 से 35 मंथ के बीच में लेते हो तो 9.10 से स्टार्टिंग होगी आपकी। तो ये इंटरेस्ट रेट जो है इन्होंने बढ़ा दिया है। फिर यहाँ पे अगर 36 मंथ से 38 मंथ के बीच में लेते हो तो 8.60 से स्टार्टिंग होगी, और अगर आप उनतालीस मंथ से छियानवे मंथ के बीच में लेते हो तो यहाँ पे 8.30 से यहाँ पे स्टार्टिंग होगी। और यहाँ पे भी आपको सिविल स्कोर और कॉर मॉडल पे जो है डिपेंड करेगा आपको किस इंटरेस्ट रेट पर यहाँ पे लोन दिया जाएगा। तो ये कुछ टॉप सिक्स बैंक रही जिनसे आप जो है Car Loan के लिए अप्लाई वगैरह कर सकते हो। देख सकते हो किन बैंकों में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट काफी कम मिलेगा। और अगर मैं सजेस्ट करूँ तो आप जो है SBI से ही Car Loan लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है काफी कम चल रहा है, तो आप यहाँ से ले सकते हो। और यहाँ पे स्कीमें वगैरह भी हैं। और अगर आपको इनके ऑफर वगैरह देखने हैं तो ऑफर वगैरह के लिए आप मैंने वेबसाइट बता दी है कि इस वेबसाइट पर आपके आप ऑफर वगैरह के लिंक जो है देख सकते हो। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलिएगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको मंथली EMI calculate करना तो आप इस वेबसाइट पर जो है विजिट कर सकते हो। तो I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन जो है पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और हमें कमेंट करके बताएगा आगे आप किस गाड़ी के बारे में जो है हमसे on road price, down payment और मंथली EMI calculate करना चाहते हो, तो आप हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज की वीडियो में बस इतना, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।